नमस्कार दोस्तों, मैं आपका गाइड ओजांक और आज मैं इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहा हूं कि भूगोल ऑप्शनल जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसमें दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। इनका syllabus Analysis क्या है, इसमें कौन-कौन से पार्ट हैं और हमें उनको कहां से पढ़ना और उसको प्रिपेयर करना चाहिए। तो चलिए इस श्रृंखला में आज हमारे सामने जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है वो है जियोमॉर्फोलॉजी यानी भू आकृतिक विज्ञान। जियोमॉर्फोलॉजी की अगर बात करें तो ये हमारा सबसे बड़ा जो है वो हिस्सा होता है और जियोमॉर्फोलॉजी में 20 यूनिट्स हैं अगर बात करें भू आकृतिक विज्ञान में, और मैं इनके एक एक सब्जेक्ट के एक एक जो है टॉपिक के बारे में आज आपसे डिस्कशन करने जा रहा हूं। यदि जियोमॉर्फोलॉजी यानी भू आकृति विज्ञान की बात करें तो जैसे इसका मतलब होता है भू आकृतियों का विकास, यानी कि जो पृथ्वी पर हमें दृश्य स्थलाकृतियां दिख रही हैं वो पहली बात उनका आइडेंटिफिकेशन ये क्या है, दूसरा उनके बारे में ये जानकारी ये यहाँ क्यों है, इनके बनने की प्रक्रिया क्या है, इसके पीछे प्रोसेस यानी प्रक्रम कौन सा इन्वॉल्व है और इनकी अवस्था यानी स्टेज कौन सी है, क्या ये अभी युवावस्था में है या ये जो है प्रौढ़ावस्था में है यानी मेच्योर स्टेट में, या ये अभी जो है वो वृद्धावस्था यानी ओल्ड स्टेज में है। तो कई बार हम देखते हैं, जैसे हम हिमालय को देखते हैं तो हिमालय हमें यंग माउंटेन के रूप में दिखाई पड़ता है जो हमारा युवा पर्वत श्रृंखला है, लेकिन जब हम अरावली को देखते हैं तो ये रेलिक्ट माउंटेन यानी कि जो है अवशिष्ट पर्वत के रूप में जो अपनी वृद्धावस्था जो है पार कर रहा है, उसको इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। तो यानी जहां हमारी पृथ्वी जो स्थलाकृतियां हैं जो हमें पृथ्वी पर लैंडफॉर्म्स दिखाई पड़ते हैं, चाहे वो माउंटेन हो, प्लेट्यू हो या हमारे ब्लॉक माउंटेन्स हो, जो भी चीजें हमें दिखाई पड़ती हैं उनका वो क्या है, वो क्यों है, इसके बारे में हम यहाँ जानकारी इकट्ठा करते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और अगर बात करें तो ज्योग्राफी ऑप्शन में जो सबसे कॉम्प्लेक्स इशू होता है वो यहीं से आता है, क्योंकि इसके विकास का क्रम बहुत ही प्राचीन है, बहुत ही पुराने समय से जो है ये विकसित हो रहा है और इसमें तमाम तरह के जो थॉट्स हैं वो इन्वॉल्व होते हैं। तो इसके बारे में जानकारी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पहली यूनिट जिसका नाम है फैक्टर कंट्रोलिंग लैंडफॉर्म डेवलपमेंट, यानी स्थलाकृतियों के विकास को नियंत्रित करने वाले कारक, स्थलाकृतियों के विकास को नियंत्रित करने वाले कारक। तो वो कौन-कौन से कारक हैं जो स्थलाकृतियों के विकास को नियंत्रित करते हैं? तो चाहे वो अगर हम बात करें, हमारे पास तीन जो है वो दर्जे के, तीन जो श्रेणियों के हमारे पास जो है वो स्थलखंड होते हैं, जिसमें प्रथम, द्वितीय और तृतीय, यानी कि जो तीन श्रेणियां हमारे पास पाई जाती हैं भूआकृतियों की, और उनको कौन-कौन से कारक, चाहे वो जलवायु के कारक हो, चाहे वो समय की बात हो, चाहे वो अवस्था हो, चाहे वो प्रक्रम हो, स्टेज की बात हो, तो ये सभी जो इसके जो है डेवलपमेंट के रीजन है, वेदरिंग हो, इरोजन हो, मास वेस्टिंग हो, तो इसके कौन-कौन से जो है फैक्टर्स ये काम आते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक्चुअली में ये कोई एक टॉपिक स्पेशलिस्ट ना होकर आगे चलकर जियोमॉर्फोलॉजी के आधे से ज्यादा हिस्से में हम देखेंगे कि इसी यूनिट का हम विस्तार देखते हैं, लगातार ये जो है वो आगे बढ़ता रहता है और हम इसके विस्तार के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। अगला जो बहुत ही सीधा साधा और बहुत ही सिंपल है वो है इंडोजेनेटिक एंड एक्सोजेनेटिक। इंडोजेनेटिक मतलब होता है अंतर्जात और एक्सोजेनेटिक का मतलब होता है बहिर्जात।
तो ये दो बलों के बारे में हम बात करते हैं। तो अंतर्जात मतलब होता है जो पृथ्वी के अंदर से आ रहा हो, यानी जैसे भूकंप हो गया, सडनली जो अचानक से आकस्मिक होने वाली सेगमेंट्स हो गए, ज्वालामुखी जो पृथ्वी के अंदर होने वाली हलचलों की वजह से होता है वॉल्केनिज्म, और एक्सोजेनेटिक बहिर्जात जैसे नदियाँ जो है अप्रदन कर रही हैं, वेदरिंग हो रहा है, मास वेस्टिंग, अचानक से चीजें हटाई जा रही हैं। तो वास्तव में ये इसका ही एक विस्तार है। जो भी हमारे कारक होते हैं वही फोर्सेस के माध्यम से जो है वो इन्वॉल्व किए जाते हैं, शक्तियों के माध्यम से इन्वॉल्व होते हैं। तो अंतर्जात और बहिर्जात यानी पृथ्वी के अंदर और पृथ्वी के बाहर, वास्तव में इन दोनों बलों का जो आउटकम होता है, जो इनका रिजल्टेंट होता है, वही स्थलाकृतियों के रूप में हम देखते हैं। अगर एक्सोजेनेटिक फोर्सेस ज्यादा है और एंडोजेनेटिक कम है तो हम देखेंगे कि जो भी हमारे सामने स्थलाकृतियाँ हैं वो हमें घिसी हुई दिखाई पड़ेंगी, वो जो है वो रेलिक्ट रूप में हमें दिखाई पड़ेंगी। अगर एंडोजेनेटिक ज्यादा है और एक्सोजेनेटिक अभी उतना ज्यादा प्रभावशाली नहीं है तो हमें उस लैंडफॉर्म को विकास करते हुए हम देखेंगे, उसकी ऊंचाई बढ़ रही होगी या उसमें नए नए जो है विकास के क्रम सामने आ रहे होंगे। आइए हम तीसरी यूनिट पे चलते हैं, origin and evolution of earth crust. Crust basically वो हिस्सा होता है जहाँ पर हम निवास करते हैं, हम रहते हैं, जो पृथ्वी की भूपर्पटी होती है। तो कहता है कि इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, पहले आप ये बताइए, और उसके बाद इसका जो है वो विकास यानी जो है इवोल्यूशन जो है वो कैसे हुआ, इसके बारे में आप जो है उद्भव जिसे हम लोग कहते हैं वो कैसे होता है पृथ्वी की भूपर्पटी के बारे में। तो पृथ्वी की भूपर्पटी बेसिकली बहुत ही विहंगम है, एक्चुअली ये जियोलॉजी का भी पार्ट हो जाता है क्योंकि इसी भूपर्पटी में हमें डिफरेंट चीजें दिखाई पड़ती हैं। अब हमें इसके दो विभाजन देखने को मिलते हैं मुख्य, अगर हम बात करेंगे तो पृथ्वी पर दो ही हमें विभाजन देखने को मिलते हैं, एक तो महाद्वीपीय विभाजन और दूसरा जो है महासागरीय यानी कॉन्टिनेंटल और दूसरा ओशिनिक। तो पर्पटी हमेशा दो भागों में बटी हुई है, एक कॉन्टिनेंटल हो गया और एक जो है वो ओशिनिक हो गया। कॉन्टिनेंटल हल्का होता है इसीलिए उसको सियाल से कहा जाता है कि सिलिकॉन एल्यूमिनियम से मिलकर बना हुआ है, जबकि महासागरीय जो हो गया वो भारी होता है अपेक्षाकृत, उसका घनत्व तो ज्यादा होता है, तो उसको कहा जाता है वो सीमा यानी सिलिकॉन और मैग्नीशियम से मिलकर बना होता है, यानी बेसाल्टिक होता है। तो बेसिकली हमें इसके बारे में यहाँ जानकारी मिलनी है। बहुत ही इजी टॉपिक है, बहुत ही आसानी से किया जाने वाला टॉपिक है। एक नया टॉपिक इसमें जो है एड ऑन हुआ है, जब इसके syllabus में जब लास्ट टाइम जब चेंज हुआ था 2007 के आसपास, तो यहाँ पर जो है वो इसमें एक नया टॉपिक जोड़ा गया था, फंडामेंटल ऑफ जियो मैग्नेटिज्म, इसको भू चुंबकत्व कहते हैं। इस पर आज की डेट में काफी ज्यादा जो है वो रिसर्च भी हो रही है। हमारी पृथ्वी में एक चुंबकत्व प्रभाव देखा जाता है। अगर आप कभी भी एक मैग्नेट को लीजिए, धागे से जो है उसको लटका दीजिए और उसको छोड़ दीजिए तो हमेशा उसका पोल जो है नॉर्थ और साउथ की तरफ होगा। तो आप मैग्नेटिक निडल को भी देखेंगे तो हमेशा नॉर्थ और साउथ ही शो करती है। तो ये तभी हो सकता है जब कोई चुंबक के माध्यम से उसको कंट्रोल कर रहा है। आप किसी भी तरफ उसको घुमाइए, किसी भी तरफ लेकर जाइए, वो हमेशा नॉर्थ और साउथ ही शो करेगी। लेकिन सवाल यह है कि पृथ्वी के अंदर ये चुंबकत्व का गुण आता कहाँ है, अर्थ एक डायनामो की तरह कैसे काम करती है, वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो चुंबकत्व को पैदा कर रहे हैं या चुंबकत्व के प्रभावशाली कारकों के लिए जिम्मेदार हैं। तो ये बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है, डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन आता है।
इसके बाद है physical condition of the earth interior. अब पृथ्वी, जब हम पृथ्वी के बारे में जानकारी लेना शुरू करेंगे तो हम देखेंगे कि पृथ्वी के अंदर कई बार जैसे ज्वालामुखी फटते हैं तो उसके अंदर से तरल पदार्थ निकलता है, बहुत गर्म जो है पिघली हुई चट्टानें। तो हम जिस पर्पटी पे हैं वो ठंडा है, वो कड़ा है, लेकिन ये पिघला हुआ चट्टान कहाँ से निकल कर आ रहा है? तो पृथ्वी के अंदर बहुत सी ऐसी चीजें हैं, इसका मतलब है पृथ्वी जो है पूरी तरह से ठोस नहीं है, इसके अंदर कुछ हिस्सा ऐसा है जो पिघली चट्टानों के रूप में भी है। तो अर्थ के इंटीरियर यानी पृथ्वी के अंतरतम की जानकारी लेने के लिए प्राचीन काल से नवीन काल तक हमारे पास क्या-क्या सेगमेंट्स अवेलेबल हैं। आइए अगला हम बात करते हैं जियोसिंक्लाइंस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भूसन्नतियां भी कहते हैं। तो भूसन्नतियां जो है, जैसे अगर यहाँ पर बात करें, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है। तो अगर हम इसमें बात करें तो अलग-अलग ज्योग्राफर ने अलग-अलग थ्योरी दी है कि जैसे भूसन्नतियां मतलब एक गर्त की तरह हम देखते हैं कि जब इसमें अवसाद होता चला जाएगा तो ये दोनों किनारों पर ये खिंचाव पैदा करेगा और खिंचने से सिकुड़न होती है। तो जियोसिंक्लाइन एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट वन इज बहुत इंपॉर्टेंट जो सेगमेंट है, जहां पर हमारे पास ये एक ऐसा पॉइंट है जो जीएस में और जो ऑप्शनल है दोनों में बहुत मददगार होता है। इसको हम लोग कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी यानी महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत कहते हैं, जो कि अल्फ्रेड वैगनर ने दिया था। महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के नाम से हम लोग जानते हैं। ये अल्फ्रेड वैगनर के द्वारा है और ये बहुत ही क्रांतिकारी सेगमेंट था जहां पर पहली बार ये बताया गया, उन्होंने जो एविडेंसेस दिए क्लाइमेटोलॉजिकल और तमाम तरह के जो फॉसिल्स के बेस पे, उन्होंने बताया कि कॉन्टिनेंट एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करते हैं। ये सबसे मजेदार बात है कि ऑप्शन के साथ साथ यहाँ जीएस मेंस में भी डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं, तो ये एक एक ही पॉइंट जो है दोनों जगह बहुत हेल्प करेगा। तो महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत बहुत ही एक जो है वो कहते हैं कि क्रांतिकारी थ्योरी थी, जहां वास्तव में जिसने आगे चलकर प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी यानी प्लेट विवर्तन के सिद्धांत का आधार रखा और यहां से एक नई ज्योग्राफी का जो है जन्म होता है। इसी के अंतर्गत आठवां टॉपिक बहुत ही सिंपल है, इसमें दो ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एरी और प्राट। इसको हम लोग आइसोस्टेसी यानी सम स्थिति के नाम से जानते हैं। इसके बाद हमारा जो बहुत मूलभूत सिद्धांत है, जो इस सिद्धांत का ही एक नया रूप है, इस सिद्धांत में कुछ फेलियर्स थे और उसको हम लोग प्लेट विवर्तन की सिद्धांत के नाम से जानते हैं। आज हम जानते हैं कि हमारा विश्व कई बड़ी और छोटी प्लेटों में पूरा बटा हुआ है और हम सभी यात्री की तरह लगातार एक पॉइंट से दूसरी तरह जा रहे हैं। आप जो भूकंप के झटके महसूस करते हैं, हिमालयी क्षेत्र में जो लगातार भूकंप आते रहते हैं, उनका जो सेगमेंट होता है वो प्लेट विवर्तन के सिद्धांत यानी प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के माध्यम से तय होता है। दोस्तों आगे चलते हैं और दसवां टॉपिक जो हमारा यानी आधे syllabus जब हम पहुंचते हैं तो recent view on mountain building यानी कि पर्वत निर्माण से संबंधित, इसको ओरोजेनी भी कहते हैं, पर्वत निर्माण से संबंधित आधुनिक विचारधाराएं, जिसमें प्रोफेसर स्टॉलर की विचारधारा या तमाम और भी जो है जो विचारधारा रही जो पर्वत निर्माण से लेकर अभी तक चली, कि जैसे हिमालय हो गया तो पर्वतों के भी अलग प्रकार होते हैं, कुछ वलित पर्वत होते हैं, कुछ खंड पर्वत यानी ब्लॉक माउंटेन्स होते हैं, कुछ रेलिक्ट माउंटेन यानी अवशिष्ट पर्वत होते हैं। तो अगर जो पर्वतों के निर्माण की हम बात करें तो उनके निर्माण की प्रक्रिया क्या रही, क्या अगर एक ही प्रक्रिया के माध्यम से बने तो संसार के जितने भी माउंटेन्स हैं वो सभी का जो स्ट्रक्चर होना चाहिए वो एक जैसा होना चाहिए, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। अगर हम ब्लैक फॉरेस्ट वासजेस की बात करें तो वहां पर हमें जो है खंड पर्वत दिखाई पड़ते हैं। अगर हम हिमालय की बात करें तो वो वलित पर्वत के रूप में दिखाई पड़ता है। तो विश्व के अलग अलग जो माउंटेन्स है वो अलग अलग सेगमेंट्स हैं। तो क्वेश्चन है कि आखिर ये पर्वत बने कैसे, यहाँ पर हमें इस थ्योरी के बारे में अध्ययन करना पड़ेगा। आइए हम चैप्टर नंबर, इसका टॉपिक नंबर 11 है, वहां पहुंचते हैं। और ये वाला पॉइंट भी है और ये वाला पॉइंट, ये दोनों जीएस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑप्शनल के लिए तो खैर ही है। इसको हम लोग ज्वालामुखीयता यानी वोल्केनिसिटी बोलते हैं। हम जानते हैं कि ज्वालामुखी यानी कि पृथ्वी की परपटी पर एक ऐसा उद्गार, एक ऐसा माउथ होता है जहां से मॉल्टन रॉक्स यानी ज्वाला जो है वो निकलती है, जो है पिघली चट्टानें निकलती हैं। ये वोल्केनिसिटी कई बार बहुत डिजास्टर भी लेकर आती है और कई बार इनकी बहुत इकोनॉमिक वैल्यूज भी होती हैं, जैसे इससे निकलने वाला खनिज पदार्थ, इससे बनने वाली मिट्टी, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आखिर ये वोल्केनिसिटी क्या होती है, कितने टाइप की होती है, विश्व में कितने प्रकार के ज्वालामुखी पाए जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो कि दोनों जगह ऑप्शनल और जीएस दोनों में मदद करेगा। The next one is earthquake and tsunami. तो भूकंप और सुनामी, ये भी हमें पता है कि ऑप्शनल के साथ साथ जीएस में और जीएस पेपर तीन में डिजास्टर मैनेजमेंट में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो रोल प्ले करता है। खासतौर पे सुनामी जो हो गया और अर्थक्वेक जो हो गया, भारत दोनों से जो भारत का 7200 किलोमीटर का कोस्टल एरिया है वो सुनामी प्रॉन हो सकता है और भारत के जो कई क्षेत्र हैं वो अर्थक्वेक यानी भूकंपों के माध्यम से प्रभावित होते हैं। तो ये डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए भी हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बेस देता है, यानी ये जो है हमें दोनों जगह मिल जाएगा। आइए हम बात करते हैं टॉपिक नंबर तेरह। तेरह क्या है? यहां से एक्चुअली में ऑर्थोडॉक्स ज्योग्राफी शुरू होती है, जिसको हम लोग परंपरागत भूगोल के नाम से जानते हैं, जहां पर जो प्राचीन ज्योग्राफर थे जिसमें डेविस, पेंक, ये जो लोग थे, गिलबर्ट, इन लोगों की जो थ्योरीज रही हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से, और ये बहुत ही इसमें ज्यादा कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, इसको एज इट इज समझना है, उनको जो है वो पॉइंट्स याद करने हैं, एक दूसरे की आलोचना को समझना है। और यहाँ स्ट्रेट फॉरवर्ड नंबर बहुत ही सालों से एक ही तरह के यहाँ से क्वेश्चन बन के आ रहे हैं, इसमें कोई ज्यादा नहीं है, चाहे पेडिप्लेन का कॉन्सेप्ट हो, चाहे पेनेप्लेन का कॉन्सेप्ट हो, चाहे जो है वो अप्रदन चक्र की बात हो, एक दूसरे की आलोचना किसने कहा किसने नहीं कहा, बहुत ही सिंपल और बहुत ही पेट क्वेश्चन यहाँ पर फिक्स रहते हैं। तो पहला इसमें है concept of geomorphic cycle and landscape development. इसको हम लोग बोलते हैं भू आकृतिक चक्रम की अवधारणा, जो चक्र की अवधारणा है, और भू आकृतियों का विकास, यानी कि जो भू आकृतिक चक्र है इनका विकास क्या होता है, इनका क्रम क्या होता है, क्या केवल अप्रदित होती है, किसमें उत्थान होता है। तो बेसिकली इसका फंडामेंटल है कि अगर डेविस ने कुछ कहा तो पेंक ने उसको क्रिटिसाइज किया है। तो बस थोड़ा सा जो है अंतर करके एक दूसरे की जो है बात को समझना, ये एक रिलेटिव स्टडी होती है और बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टडी होती है। Next one is denudation chronology. इसको हम लोग जो है वो डेनुडे, डेनुड का मतलब होता है घिस जाना, वहां से हट जाना। तो बेसिकली इसको हम लोग जो है वो अप्रदन कालानुक्रम भी कहते हैं, इरोजन का ही जो एडवांस वर्जन हो गया। तो डेनुडेशन क्रोनोलॉजी के रूप में हम इसको जानते हैं कि किस रूप में ये डेन्यूड हुआ। डेन्यूड बेसिकली इस पॉइंट के जो है वो साथ जुड़ा हुआ है और इस पॉइंट के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये दोनों जो है वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए पॉइंट्स होते हैं।
अगला चैनल मॉर्फोलॉजी। चैनल मॉर्फोलॉजी जो है बेसिकली चूंकि डेविस की अगर हम बात करें तो यहाँ आपको बार बार जो है वो पितामह भी कहा जाता है कई बार जियोमॉर्फोलॉजी का उन्हें। तो डेविस जो है वो डेविस का जो पूरा अध्ययन रहा है वो नदियों के आधार पर रहा है। तो जैसे ही नदियों के बारे में आएगा तो आपको चैनल मॉर्फोलॉजी का जो है वो अध्ययन करना पड़ेगा, यानी कि जिसे नदी क्रम विकास के बाद भी हम कहते हैं। तो नदियां किस प्रकार प्रवाहित होती हैं, वो किस प्रकार अपना आधार बनाती हैं, उनके चैनल कैसे होते हैं, चैनल के बीच में शोल्स, ब्रैडेड, ये सब क्या है, ये आपको बेसिक जानकारी प्राप्त करनी है। अगला है अपरदन सतह, यानी कि अपरदन इरोजन सरफेस। तो इरोजन सरफेस का कॉन्सेप्ट क्या होता है, ये बेसिकली हमें पहले ही यहाँ पता चल चुका होगा, और जब हम क्रस्ट या उसके बारे में फंडामेंटल जब पढ़ेंगे तो वो बाकी चीजें वापस यहाँ से घूम कर आएंगी, यानी पहले जो आपने पढ़ा हुआ है वो वापस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। Next one is slope development. Slope बहुत इंपॉर्टेंट होता है। स्लोप बेसिकली अपरदन के लिए जो है वो प्रभाव देता है। ढाल जितनी बढ़ती चली जाएगी उतना ही अपरदन की प्रक्रिया भी तीव्र होती चली जाएगी। जो उसके एजेंट होंगे, चाहे वो ग्लेशियर हो, नदी हो, चाहे कोई भी और हवा हो, वो उसी प्रकार से काम करना शुरू कर देती है। तो जो आपका ढाल विकास है ये बहुत ही फंडामेंटल सेगमेंट है। एक्चुअली में ये बहुत प्रैक्टिकल है। अगर आप अपनी लाइफ को आसपास देखते होगे, अपनी लाइफ को एनालाइज करते होगे, जैसे मैं क्लासेस में जब पढ़ाता हूँ तो आपकी लाइफ से जोड़कर, जैसे आपने कभी जो है वो फिसलने वाला झूला झूला होगा या किसी सिपरी सतह पर चले होंगे, तो आपको बहुत आसानी से बात समझ में आ जाएगी ये बेसिकली क्या है। इसके बाद है अप्लाइड जियोमॉर्फोलॉजी। ये आज के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट आ रहा है क्योंकि इसको हम लोग अनुप्रयोग, अनुप्रयोगात्मक हम लोग जियोमॉर्फोलॉजी यानी कि भूआकृतिक विज्ञान के नाम से भी जानते हैं। तो कहां कहां हम इसका जियोमॉर्फोलॉजी का हम कहां इस्तेमाल कर सकते हैं, मिट्टी की जांच करने में, अगर हम कोई विकास का प्रोजेक्ट सड़क रेलवे बना रहे हैं तो हम उसको कहां इस्तेमाल कर सकते हैं, दैट इज आल्सो इंपॉर्टेंट. इसी का ही एक नया रूप है जो जीएस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जियो हाइड्रोलॉजी, यानी कि हाइड्रोलॉजी का मतलब होता है जल विज्ञान, हम इसको जोड़कर देखते हैं। तो भू सतह के साथ जो जल है उसके साथ ये जुड़ा हुआ एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है जिसका आज बहुत ज्यादा जीएस में भी लगातार प्रयोग हो रहा है। और जो बीसवां इसका टॉपिक है उसका नाम है इकोनॉमिक जियोलॉजी एंड एनवायरमेंट। अब यहाँ जियोलॉजी वर्ड का यूज किया गया है जिसको हम लोग जो है वो भूविज्ञान जिसे हम लोग जानते हैं वो है। तो आर्थिक भूविज्ञान क्या है, यानी खनिज कहां से हमें मिल रहे हैं, कहां उसकी संभावना बनी हुई है, और इसका संबंध पर्यावरण के साथ कैसा है। ये बहुत अप्लाइड पार्ट है और अब यहां से क्वेश्चन अच्छे खासे आने लगे हैं जीएस में भी और ऑप्शनल में भी। तो सबसे खास बात है ज्योग्राफी ऑप्शनल का वो ये है कि ज्योग्राफी ऑप्शनल का एक बहुत बड़ा हिस्सा, अभी जब आप इसके बाद देखेंगे क्लाइमेटोलॉजी, ओशिनोग्राफी, तो जीएस में सीधे सीधे, चाहे वो मेंस का पेपर हो, कई बार सीधे सीधे एस्से जो आते हैं वो यहां से आ जाते हैं। यानी अगर आप जियोमॉर्फोलॉजी का अध्ययन करते हैं, आप जो ज्योग्राफी ऑप्शनल का अध्ययन करते हैं, तो जीएस में एक बहुत बड़ा सेगमेंट प्री में भी और मेंस में भी आप बहुत आसानी से पूरा कर ले जाते हैं। यही रीजन है जो upsc ने अपना डाटा दिया है कि सबसे ज्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट ने ज्योग्राफी ऑप्शनल के साथ जो है वो मेंस लिखा है और सबसे ज्यादा सिलेक्शन जो उनका रिपोर्ट है upsc.gov.in पे आपको मिल जाएगी। 243 फाइनल सिलेक्शन ज्योग्राफी ऑप्शनल के साथ है। उसका फंडामेंटल यही है, एक तो ये बहुत ही इजी टू ग्रेस्प है। अगर आप अपनी लाइफ में चीजों को देखते हैं, अपने पर्वत पठार मैदान देख रहा है, अगर आप अपनी लाइफ के साथ उसे जोड़, जैसे मेरा पढ़ाने का तरीका आपकी लाइफ के साथ जोड़कर पढ़ाने का, तो अगर उसको आप देखते हैं तो साथ ही साथ न सिर्फ ये यहाँ 500 मार्क्स लाने में ये बहुत मदद करता है, साथ ही साथ जो जीएस पेपर 1, जीएस पेपर 3 दोनों में ये बहुत ही औसम तरीके से मदद करता है। प्री में अगर इन्वायरमेंट के पोर्शन के साथ इसको मिला लें तो लगभग 22 से 23 क्वेश्चन सीधे सीधे आपको प्री में हेल्प मिल जाती है। और मेंस में तो खैर लगभग कई बार जो है 125 से 150 मार्क्स अपने आप आपके पूरे हो जाते हैं, उसके लिए आपको अलग से मेहनत करने की जरूरत नहीं है। तो अगर वो इतना गेन आपको दे रहा है तो फिर आप ये सोचिए कि सिलेक्शन में जब टोटल मार्क्स जोड़े जाते हैं ऑप्शनल जीएस के, तो आपको एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल जाती है। यही यही कारण है कि UPSC ने कहा है कि जो फाइनल सिलेक्शन है उसमें ज्योग्राफी ऑप्शनल का सबसे बड़ा योगदान है। आपने देखा होगा अखबारों की कटिंग भी मैंने आपसे शेयर की थी, वहां पर भी दिया गया था कि सबसे ज्यादा सिलेक्शन के लिए यही उत्तरदायी है। तो दोस्तों ये पहली यूनिट रही जहां पर हम लोगों ने ये डिस्कस किया पहली यूनिट में कि क्या-क्या चीजें होती हैं। अब हम दूसरी बात करते हैं, हमें बुक्स कौन-कौन सी पढ़नी है अगर आपको इसको प्रिपेयर करना है। तो सबसे पहले जो बुक्स पढ़नी हमें एनसीईआरटी ज्योग्राफी के बारे में पढ़ना है। इसमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ राइट दो बुक्स होती हैं। इसमें आप अगर इलेवेंथ की बुक उठा लें जिसमें फिजिकल ज्योग्राफी यानी भौतिक भूगोल की बात हो रही है, तो आपको उसके जो फंडामेंटल पार्ट है उसको पता चलना शुरू हो जाएगा कि बेसिकली जो इसका फंडामेंटल पार्ट है जियोमॉर्फोलॉजी का, वो हम कैसे जो है उसका अनुप्रयोग कर सकते हैं, कैसे उसको समझ सकते हैं। साथ ही साथ जब आप हायर स्टडी की तरफ जाते हैं तो अगली बुक है पी दयाल। पी दयाल की जो बुक है जियोमॉर्फोलॉजी यानी भू आकृति विज्ञान, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आती है। ये बेसिकली सेल्फ स्टडी के लिए बहुत अच्छी बुक है। इसकी जो भाषा है काफी सरल है और बहुत इनलार्ज करके लिखी गई है पी दयाल की बुक भू आकृति विज्ञान या जियोमॉर्फोलॉजी के नाम से। तो अगर आप सेल्फ स्टडी जानना चाहते हैं कि बेसिकली सब्जेक्ट में क्या है, कैसे है, तो आप ये पढ़ सकते हैं। अदरवाइज अगली बुक्स जो थोड़ी सी टफ मानी जाती है वो है सविंदर सिंह की बुक है, हिंदी और इंग्लिश में, that is Savinder Singh, that is geomorphology या भू आकृति विज्ञान। इन्होंने अपना जो बेस है वो थॉर्नबरी से लिया है, तो थोड़ा सा इसकी लैंग्वेज जो कई बार बहुत जो है वो क्रक्स बहुत टफ हो जाती है, खासतौर पे जो इसका हिंदी वर्जन है उसकी भाषा थोड़ी सी टफ मानी जाती है जो उसका अनुवाद किया गया है, क्योंकि फॉरेन बुक्स को बेस लेकर इसको लिखा गया है, इसीलिए ये थोड़ा सा सेगमेंट जो है टफ हो जाता है। बट ये मोर देन इनफ है और जो करंट में भी कई बार आ रहा है, जो अप्लाइड पार्ट है वहां से क्वेश्चन ये बनते हैं। तो ये जो है आप अपनी तैयारी में इसका जो बेसिक वो काफी अच्छा लेकर आ सकते हो और जो ये सिलेक्शन के बेसिस में इसका बहुत बड़ा योगदान आपका बनता है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि इसके माध्यम से आप जो अच्छी तैयारी करेंगे। साथ ही साथ मैं जो online classes शुरू हो रही हैं वो मैं शुरू कर रहा हूं 19 मई से। 19 मई से क्लासेस शुरू हो रही online any time learning app पर। आप any time learning app download कर सकते हैं। आप जानते हैं कि पर डे जो है वहां पर मैं एक आंसर राइटिंग सेशन और वैल्यू एडिशन क्लासेस ले रहा हूं पर डे फ्री में। और ज्योग्राफी ऑप्शन मैं शुरू कर रहा हूं 19 मई से बाइलिंगुअल यानी हिंदी और इंग्लिश बैच के लिए, जिसमें पेपर वन जो टफेस्ट पार्ट है वो मैं डील करूंगा और पेपर टू जो डाटा बेस है और मैपिंग का जो पार्ट है वो दीपशिखा मैम जो है डील करेंगी। और ये रेगुलर दोनों क्लासेस मिलेंगी ताकि चार महीने के अंदर हम इस कोर्स को जो है वो इजीली कंप्लीट कर सकें। और आपको उसके साथ साथ जो मैं पूरा फ्लो चार्ट और उसके साथ साथ किस तरह की UPSC में मेंस में क्वेश्चन आ रहे हैं वो मैं आपको कराता रहूंगा। दोस्तों ध्यान रहे कि इस बार हम जो ये शुरुआत के जो हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हम लॉन्च कर रहे हैं मात्र आठ हजार रुपए प्रति माह में। बिल्कुल सही सुना आपने। और ये प्रति माह यानी कि मंथली फीस में हम इसको लॉन्च कर रहे हैं ज्योग्राफी ऑप्शनल। आप हर महीने पैसा देकर इसको पढ़ाई कर सकते हैं। चार महीने का ये कोर्स है, आसानी से आप जो है वो टू थर्टी आवर्स में और टू या टू ट्वेंटी फाइव आवर्स में आप इसको आसानी से कंप्लीट कर पाएंगे विद वैल्यू एडिशन क्लासेस, जहां पर मैं आंसर राइटिंग प्रोग्राम को भी इसके साथ लेकर चलूंगा दोस्तों। तो अब उम्मीद है कि आपको इससे काफी जो है वो बेनिफिट होगा, आप समझ पाएंगे ये बेसिक क्या है और यहां पर आपको जो है वो काफी एडवांटेज मिलनी शुरू हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं मैं इसके अगले टॉपिक के साथ कि क्लाइमेटोलॉजी को हमें कैसे तैयार करना है, उसके एस्पेक्ट्स क्या है और क्लाइमेटोलॉजी जीएस में बहुत बहुत ज्यादा हेल्प करती है और ऑप्शनल एक ऐसा सेगमेंट है, अगर आप ज्योग्राफी ऑप्शनल में 300 प्लस मार्क टच कर जाते हैं तो फाइनल लिस्ट में आने से आपको कोई रोक नहीं सकता। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताएं, अपने इस मित्र को विदा दें और मैं अन्य इसी तरह की वीडियो के साथ जल्दी हाजिर होता हूं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जुड़े रहिए और अच्छे से एनी टाइम Learning App, इसकी लिंक इसी वीडियो के नीचे है, उसको आप Download करिए और हमारा जो टेलीग्राम चैनल ojaank IAS academy, उसका हिस्सा बनिए। Thank you so much दोस्तों, और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।